And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna.
Hello guys, तो कैसे हैं आप लोग। तो गाइस जो आज हम आपके लिए कॉन्फ़िग लाए हैं वो हमारी वेबसाइट ने फुल एक्सट्रीम लेवल पर मॉडिफाई की है, फुल प्रो गॉड कॉन्फ़िग है। तो गाइस इससे जो आपका लैग होगा वो बिल्कुल 100% गारंटी के साथ खत्म हो जाएगा। तो गाइस इनकी जो डाउनलोड लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी, आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं, आपके पास कोई ऐड नहीं आएगी, कोई स्किप पर ऐड नहीं आएगी, डायरेक्ट डाउनलोड होगी। और गाइज अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो अपने फ़ोन का मॉडल और रैम ज़रूर बताएं ताकि हम उसको कॉन्फ़िग में ऐड करवा सकें। और गाइज अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। हम जो भी टिप्स एंड ट्रिक्स देते हैं वो 100% वर्क करती है, कोई ऐसी टिप या ट्रिक नहीं है जो वर्क ना करे। और गाइज अगर आपको बहुत ज़्यादा स्मूथ परफॉर्मेंस चाहिए तो आपने फिर फुल वीबोर्ड कॉन्फ़िग को यूज़ करना है।
प्रोगोड कॉन्फ़िग है, इनकी जो डाउनलोड लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी, आप वहाँ से इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। आपके पास कोई ऐड नहीं आएगी, कोई स्किप अप ऐड नहीं आएगी। तो हमने इनको एक्सट्रैक्ट कर लेना है। एक्सट्रैक्ट कैसे करना है, किसी भी रार एक्सट्रैक्टर से। तो आपने इसके ऊपर टैप करना है, ठीक है। आपने वहाँ चले जाना है जहाँ आपने मेरी कॉन्फ़िग फाइल रखी हो, मैंने SD card में यहाँ पर रखी हुई है, ठीक है। तो हमारे पास आ गया। अब आपने देख लेना आपके फ़ोन की रैम कितनी है। मेरे फ़ोन की रैम 2 GB है, इसलिए मैं 2 GB वाली को एक्सट्रैक्ट करूँगा। तो हमारे पास 3 से 6 GB RAM वाली कॉन्फ़िग भी है, 512 से 1.5 वाली भी और 2 GB वाली भी। तो मैं 2 GB वाली को एक्सट्रैक्ट here करेंगे। तो गाइस हमारे पास फुल वीबोर्ड आदम कॉन्फ़िग है और हमारे पास we skin config है। आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। जो आदम कॉन्फ़िग है, सर के बाल भी उड़ जाएंगे, शूज़ भी रिमूव हो जाएंगे, आपका जो लैग होगा वो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा। जो वीबोर्ड आदम कॉन्फ़िग है वो हमने बहुत ही एक्सट्रीम लेवल पे उसको कॉन्फ़िग किया, तो वो आपका जो लैग होगा वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। और आप we skin भी यूज़ कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि आपके करेक्टर के जो क्लॉथ्स हैं वो ना रिमूव हो। तो गाइस ये दोनों एक्सट्रैक्ट हो गई। उसके बाद आपने वापस वहीं जाना है फाइल्स में, ठीक है। एक बार बैक करना है और वापस जाना है, ठीक है। ये दोनों फाइल्स आ जाएंगी, फुल वीबोर्ड आदम कॉन्फ़िग और we skin config. तो इसके बाद आपने करना क्या है, आपने जाना है इंटरनल स्टोरेज, एंड्रॉयड डाटा। यहाँ पे जाने के बाद आपने com.dts.freefire को ढूंढना है, इसको ओपन करना है, ठीक है। फाइल्स को ओपन करना है, कंटेंट कैचे को ओपन करना है और गाइज आपने ऑप्शनल को यहाँ से कट कर लेना है। तो इसको कट करने के बाद आपने वापस वहीं जाना है जहाँ आपने मेरी कॉन्फ़िग फाइल रखी है। तो मैंने SD card में रखी हुई है अपनी कॉन्फ़िग फाइल, ठीक है। ये SD card में मैंने यहाँ रखी हुई है, ठीक है। ये आ गया। अब आप कौन सी कॉन्फ़िग लगाना चाहते हैं, मैं फुल वीबोर्ड आदम कॉन्फ़िग लगाना चाहता हूँ तो मैं इसको ओपन करूँगा, कॉम डॉट को, फाइल्स को, कंटेंट कैचे को और यहाँ पेस्ट कर दूंगा। कंपलसरी के साथ आपने ऑप्शनल को पेस्ट कर देना है। तो गाइस हमारा आधा काम हो गया। तो अब आपने करना क्या, आपने वापस वहीं जाना है इंटरनल स्टोरेज में, ठीक है। इंटरनल स्टोरेज, एंड्रॉयड डाटा, यहाँ पे आने के बाद आपने com.dts.freefire को सिलेक्ट करके इसको डिलीट कर देना है। तो गाइस ये डिलीट हो जाएगा। इसके बाद आपने वो वाली कॉन्फ़िग यहाँ पेस्ट करनी है जो मैंने आपको दी है, जो आपने डाउनलोड की है मेरी फाइल से, ठीक है।
तो आपने यहाँ पे चले जाना है, SD card में ये आ गई। तो हमने we bot config में वो फाइल डाली थी, हम इसलिए we bot config को ओपन करेंगे। इसको आपने यहाँ से कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपने वापस बैक करना है, बैक करना है और इंटरनल स्टोरेज में जाना है, एंड्रॉयड में जाना है, डाटा में जाना है और गाइस आपने यहाँ पेस्ट कर देना है। जो हमारी लैग फिक्स कॉन्फिग है वो यहाँ पेस्ट हो गई। जो आपका लैग होगा वो बिल्कुल ही ख़त्म हो गया होगा। और गाइस अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। हम जो भी टिप्स एंड ट्रिक्स देते हैं वो 100% वर्क करती है, कोई ऐसी टिप या ट्रिक नहीं है जो वर्क ना करे।